नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे मैंगो से दो दो रेसिपी। आप इसे टू इन वन रेसिपी कह सकते हैं। बहुत ही ये दोनों खाने में स्वादिष्ट लगती हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं मैंगो रबड़ी और उसके साथ में मैंगो आइसक्रीम। मैंगो का सीज़न है, खूब सारे मैंगो मार्केट में आपको अच्छी अच्छी वैरायटी के इस टाइम मिल जाते हैं। तो आप ज़रूर ट्राई करें, हंड्रेड परसेंट ये टेस्टी है, साथ के साथ घर की बनी हुई है, बहुत कम सामान में, बहुत कम मेहनत में बनने वाली बहुत ही स्वादिष्ट ये दोनों रेसिपी हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप सभी ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के पास जो बेल आइकन का बटन है उसको भी प्रेस करना ना भूलें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो आइए फिर शुरू करते हैं ये मज़ेदार सी मैंगो कुल्फ़ी और मैंगो रबड़ी बनाने की रेसिपी। मैंगो की ये दोनों ही रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें रबड़ी बना के तैयार करनी है। तो इसके लिए मैंने ले लिया है 750 ml, मतलब कि तीन पा फुल क्रीम दूध। आप भैंस का दूध भी ले सकते हैं। और ये दे दो चम्मच मैंने ले लिया है गेहूँ का आटा। इसमें अब ये ठंडा दूध डाल के हम इसका घोल बनाएंगे। आधा चाय वाला कप इसमें दूध का लग जाता है। इसको थोड़ा सा पतला करके ही दूध में मिक्स कीजिए, नहीं तो दूध में इसकी गुठलियाँ पड़ जाएंगी। अगर आपके पास घर में मिल्क पाउडर अवेलेबल है तो आप एक दो चम्मच वो भी डाल दें, इससे रबड़ी और भी जल्दी बनके तैयार होगी। ये वही वाला आटा है जो हम डेली रोटी बनाने के लिए यूज करते हैं। आप चाहें तो आटे को एक दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करके भी ले सकते हैं, या कच्चा भी ये दूध के साथ पक जाएगा। बिल्कुल आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसमें आटा मिक्स किया है। और ये चार चम्मच मैंने डाल दी है चीनी। रबड़ी ना तो बहुत ज़्यादा मीठी अच्छी लगती है, ना बिल्कुल ही फीकी, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से मीठा इसमें एडजस्ट कर सकते हैं। अब दूध को पकाएंगे अच्छा सा गाढ़ा हो जाने तक। इस तरह के बड़े बर्तन में अगर आप दूध पकाते हैं तो बहुत ही जल्दी ये बनके तैयार हो जाती है। और साइड साइड में जो मलाई आती जाएगी, जो लच्छे से बनते जाएंगे, उनको भी हम दूध के अंदर मिक्स कर लेंगे। छः से सात मिनट हो गए दूध को पकते हुए। इसमें कुछ धागे मैंने एक केसर के डाल दिए हैं, इससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा रबड़ी में। और दो हरी इलायची भी हम कूट के डाल देंगे। इलायची का बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आता है किसी भी इंडियन स्वीट में, आप सभी को पता ही है।
दूध देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया है। टोटल इसको पकते हुए सात आठ मिनट हो गए हैं। चलाने का आपको लगातार ध्यान रखना है, बिल्कुल भी नीचे चिपकने नहीं देना। अगर नीचे आटा चिपक गया तो पूरी रबड़ी का टेस्ट ख़राब कर देगा, तो आप ध्यान रखें इस चीज़ का बिल्कुल। दूध अच्छा खासा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। इस टाइम पे इसको बहुत ही केयरफुली आपको पकाने की ज़रूरत है। कुछ 10 से 12 मिनट पकाने के बाद देखिए दूध कितना ज़्यादा गाढ़ा हो गया है और इसमें बिल्कुल आपको गेहूँ के आटे का कोई टेस्ट नहीं आने वाला है। आप बेफिक्र होकर डाल लीजिए, पर आप दूध फुल क्रीम ही लीजिए और आटे की मात्रा लिमिटेड ही लें, दो चम्मच इससे ज़्यादा आपको नहीं लेनी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे क्योंकि नहीं तो दूध में से मावा निकलना शुरू हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा ये फिर गाढ़ा हो जाएगा। और इसे ठंडा होने देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे। यहाँ पे देखिए रबड़ी ठंडी हो गई है। ठंडी होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ी हो गई और देखिए कितने लच्छे बने हुए हैं रबड़ी में, कितनी यम्मी लग रही है। आप इसे भी ठंडा करके ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम बनाएंगे इससे दो दो रेसिपी, एक तो मैंगो आइसक्रीम और साथ ही साथ मैंगो रबड़ी। तो इसके लिए मैंने ये एक बड़ा आम ले लिया था और इसको धो के छील के अब इसका हम पल्प बनाएंगे। अगर आपका आम थोड़ा सा खट्टा है तो आप इसमें भी पीसते वक्त एक दो चम्मच चीनी ऐड कर सकते हैं। मैंगो पल्प देखिए कितना अच्छा बन गया है। अब इसमें से आधी रबड़ी हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे। और इसे एक बार फिर से चलाएंगे दो तीन मिनट के लिए। इससे क्या होगा, हमारी बहुत ही अच्छी मैंगो आइसक्रीम बनके तैयार हो जाएगी। और आधा जो पल्प है इसके अंदर हम ये बचा हुआ अपनी रबड़ी डाल देंगे। इससे हमारी बहुत अच्छी मैंगो रबड़ी बन जाएगी। रबड़ी को सिर्फ हमें मैंगो पल्प के साथ मिक्स करना है, इसको मिक्सी में चलाना नहीं है, तो नहीं तो हमारी जो ये रबड़ी बनाई है हमने इसके सारे लच्छे पिस जाएंगे। तो ये लच्छेदार रबड़ी बनके तैयार हो गई, साथ के साथ बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम भी बन गई। बहुत ही मज़ेदार मैंगो की आइसक्रीम बन गई है। अब इसे सेट करने के लिए रखेंगे फ्रीज़र में कम से कम छः घंटे, या फिर आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं। और फिर ठंडा ठंडा इसको सर्व कीजिए। जमाते वक्त आप ऊपर से कोई भी फॉइल पेपर, प्लास्टिक पॉलीथीन या फिर अच्छे से ढक्कन को ज़रूर बंद कीजिए, नहीं तो क्या होता है हमारी जो आइसक्रीम होती है उसमें आइस क्रिस्टल आ जाते हैं और फिर वो पूरी आइसक्रीम का टेस्ट ख़राब कर देते हैं। इसलिए इसको अच्छे से कवर कीजिए और इसको जमने दीजिए। बीच में एक बार हम एक घंटे बाद आइसक्रीम को फ्रीज़र से निकालेंगे और इसको दोबारा से मिक्सी में चलाएंगे। इससे बहुत ही ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर वाली आपकी आइसक्रीम बनके तैयार होगी, जैसा मार्केट वाली आइसक्रीम होती है सेम उसी तरीके की।
और एक बार इसको एक मिनट के लिए दोबारा से हम मिक्सी में चला लेंगे और इसे अब सेट करने के लिए रख देंगे दोबारा से। अब हम इसे कम से कम छः से सात घंटे, नहीं तो ओवरनाइट रखेंगे, तभी ये अच्छे से सेट होके तैयार होगी। हमने ये आइसक्रीम बिना कंडेंस मिल्क, बिना मिल्क पाउडर, बिना खोया के बनाई है, लेकिन इसका स्वाद इतना ज़बरदस्त है कि आप बिल्कुल भी इस चीज़ को फील ही नहीं कर पाएँगे कि आपने इसको बिना क्रीम, बिना कंडेंस मिल्क के बनाया है। अब इस आइसक्रीम को हम दोबारा से फ्रीज़र में रखेंगे पूरी रात भर के लिए। और इधर जो मैंने मैंगो रबड़ी बनाई थी, इसको भी फ्रिज में रखे हुए दो घंटे हो गए हैं। और ये भी देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी बनके तैयार हो गई है। इसके लच्छे देखिए आप कितने बढ़िया पड़े हुए हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बनी है ये रबड़ी। इतने कम सामान में, इतनी कम मेहनत में हमारी दो दो डिलीशियस रेसिपी बनके तैयार हुई हैं। गर्मियों की रात और इस तरह की कोई भी स्वादिष्ट डेजर्ट खाने को मिल जाए तो फिर कहना ही क्या। और ये आइसक्रीम देखिए बहुत ही ज़्यादा हमारी जम गई है क्योंकि इसको सत्रह घंटे कम से कम हो गए हैं जमाए हुए। इसको मैंने इस तरह से पीसीज में काट लिया है। इसको भी कम से कम आप चार पाँच मिनट के लिए इस तरह से रूम टेम्परेचर पर रख दीजिए, ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी। ऊपर से थोड़े से पिस्ता डाल के इसको गार्निश करेंगे। है ना दोनों ही मज़ेदार रेसिपी। आई होप आप सबको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें। अपने फीडबैक मुझे कमेंट करके ज़रूर शेयर किया कीजिए। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है आपके अच्छे अच्छे कमेंट पढ़ना। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत जल्द हम मिलेंगे एक और नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे प्यारे दोस्तों को गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें और बहुत सारी नई नई और मज़ेदार रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए दो तीन मिनट बाद ही ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है, लेकिन दे, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ये मेल्ट नहीं हुई है। जैसे मार्केट वाली होती है ना, उसका थोड़ी देर में पानी पानी सा हो जाता है, वैसा इस वाली आइसक्रीम के साथ बिल्कुल नहीं होगा। कितनी बढ़िया लग रही है देखने में ही, बहुत ही ज़बरदस्त इसका टेस्ट है। तो आप प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये हंड्रेड परसेंट मैं आपको कह सकती हूँ कि टेस्टी, डिलीशियस, कम सामान में बनने वाली रेसिपी है।